पहले था राम राम सारे भाई बहना ने, कैसे हो आप सब? मुझे आशा है कि आप सब मस्त हो गए और अपने घरों में सारे सुरक्षित हो गए। ठीक है, जैसे ही आपने बेरा लाग गया होगा कि भारत में अब 300 से प्लस CORONA वायरस के केसेस आ गए हैं। ठीक है, इसलिए मैं आप सबको कह रहा हूँ आप सबने अब घर में सुरक्षित रहना है। और आपने सुन भी लिया होगा कि हरियाणा के कई जिलों में 31 मार्च तक लॉकडाउन यानी हर चीज़ें बंद कर दी गई हैं। इसलिए अब आपने 31 मार्च तक घर नहीं निकलना है। लेकिन मैं आप सबसे दोबारा कह रहा हूँ, यूट्यूब पर आपको डेली की डेली वीडियो मिलेगी, आप सबने उन वीडियो को देखना है और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सकें। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड या अगर आपको अपनी स्टडी से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं आप सबके कमेंट पढ़ता हूँ और रिप्लाई भी दूंगा। ठीक है, आज मैं आपसे इस वीडियो में हरियाणा की स्त्री और पुरुषों के जो जो इंपॉर्टेंट आभूषण से रिलेटेड हमारे पेपर में क्वेश्चन बना है वो आज सब मैं आपसे डिस्कस करूँगा। आज मैं इस वीडियो में आपके साथ 60 से प्लस क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। आप इस वीडियो को अंत तक देखना। अगर आभूषण का क्वेश्चन आपके पेपर में बनेगा तो इस वीडियो के बाहर से नहीं बनेगा। ठीक है, और इससे पहले मैंने आपसे हरियाणा की मिट्टी और हरियाणा की कृषि से भी संबंधित एक एक वीडियो मैंने आपसे दे रखी है। मुझे आशा है कि आप सबने देख ली होगी। अगर अभी भी किसी भाई बहन ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप इस वीडियो को जरूर देख लेना। आइए आज की क्लास आप शुरू करते हैं। मैं प्रेम आप सबका स्वागत करता हूं GK by Diwan sir YouTube channel पर। आज का पहला क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा आभूषण बाजू के ऊपरी भाग में पहने जाने वाला स्त्रियों का आभूषण है? ठीक है, इसके अंदर आपको मैं आपको सिर्फ और सिर्फ 3 सेकंड दूंगा, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में देना। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो बाजू के ऊपरी भाग में पहने जाने वाला आभूषण है और वो स्त्रियों का आभूषण है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अनंत आभूषण बाजू के ऊपर भाग में पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा पाव में पहने जाने वाला आभूषण है? इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो पाव यानी पैर में पहना जाता है। और आपके पास सिर्फ और सिर्फ 3 सेकंड है, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो पैर में पहना जाता है। ठीक है, और मुझे आशा है कि आप सबने ठीक आंसर दिया होगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गजरिया। याद रख लेना, गजरिया पाव में पहने जाने वाला आभूषण है। गजरिया, कजरा और गजरा, ये तीनों अलग अलग वर्ड है। ठीक है, आपने कंफ्यूज नहीं होना है। गजरिया, गजरा और कजरा, ये तीनों के तीनों अलग अलग वर्ड है। आप भी सिर्फ और सिर्फ यही याद रख लेना, गजरिया आभूषण पाव में पहने जाने वाला आभूषण है और ये स्त्रियों का आभूषण है। ठीक है, आपने इसको जरूर याद रख लेना है। नेक्स्ट है, यह पाव में पहने जाने वाला आभूषण है जो चांदी का बना है। इसके अंदर आपको बताना है कि इसमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो पैर में तो पहना जाता है लेकिन वो चांदी का बना होता है। ठीक है, आपके लिए सिर्फ और सिर्फ 3 सेकंड है, आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गजरिया। ठीक है, याद रख लेना, गजरिया पाव में पहने जाने वाला आभूषण है और ये चांदी का बना होता है। पेपर में ऐसे ही पूछ सकता है, तो इसलिए आप इसको जरूर याद रख लेना। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा महिलाओं की कलाई में पहने जाने वाला आभूषण है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं की कलाई में पहना जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कंगन। याद रख लेना, महिलाओं की कलाई में पहने जाने वाला कंगन आभूषण है। ठीक है, आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हो, कलाई का का और कंगन का का, दोनों में का का है तो आपको ऐसे याद रह जाएगा। ठीक है, आप जरूर याद रख लेना। पेपर में ऐसे पूछते हैं कि निम्न में से कौन सा आभूषण कलाई में पहने जाने वाला आभूषण है, तो आप याद रख लेना कंगन। इसके साथ साथ आपने कांगनी, गजरा, पचेली को भी याद रखना है। ठीक है, और ये सारे के सारे आभूषण महिलाओं के हैं। नेक्स्ट है, किस आभूषण को कोड़ी, जूड़ा, जवरलता और बंधनी भी कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इसमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जिसको कोड़ी, जूड़ा, जवरलता और बंधनी कहा जाता है। ठीक है, पेपर में इन चारों में से कोई आभूषण दे देगा और आपसे पूछ लेगा ये किसका अन्य नाम है, तो आपने इन चारों को याद रख लेना। ये किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है सिंगर पट्टी को। याद रख लेना, सिंगर पट्टी को कोड़ी, जूड़ा, जवरलता और बंधनी भी कहा जाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन HSSC ने अपने पेपर में बहुत बार पूछ रखा है, तो इसलिए आप इसको जरूर याद रख लेना। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा कलाई का एक आभूषण है? इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो कलाई में पहना जाता है। आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो कलाई में पहना जाता है। मुझे आशा है कि आप सबने इसका सही आंसर दिया होगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कांगनी। याद रख लेना, कांगनी कलाई का एक आभूषण है। ठीक है, नेक्स्ट है, हल्के कंगन को क्या कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि हल्के कंगन को क्या कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कांगनी। याद रख लेना, हल्के कंगन को कांगनी कहा जाता है। ठीक है, पेपर में ऐसे एक दो बार HSSC ने पूछ रखा है, तो आप याद रख लेना, हल्के कंगन को कांगनी कहा जाता है और जो कंगन है वो स्त्रियों का कलाई में पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा मस्तक का एक आभूषण है? आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो कि एक मस्तिष्क का आभूषण है। मुझे आशा है कि आप सबने इसका आंसर सही दिया होगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सिंगर पट्टी। याद रख लेना, सिंगर पट्टी एक मस्तिष्क का आभूषण है। ठीक है, और आप मुझे इसके साथ साथ जो मैंने आपको आगे इसके अन्य नाम भी बताए थे और वो भी आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक गले का एक आभूषण है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से कौन सा एक गले का आभूषण है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कटला। याद रख लेना, कटला एक गले का आभूषण है और ये स्त्रियों का गले का आभूषण है।
ठीक है।
ठीक है, आपने इसको भी जरूर याद रख लेना। पेपर में ऐसे पूछ सकते हैं कि कटला स्त्रियों का आभूषण है या पुरुषों का, तो आपने याद रख लेना ये स्त्रियों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण है और ये गले में पहने जाने वाला है। नेक्स्ट है, कौन सा आभूषण सूती एवं रेशमी धागों को मिलाकर बनाई गई डोर में बड़े बड़े मोतियों पर पिरोए जाते हैं? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको मुझे बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो सूती एवं रेशमी धागों को मिलकर बनाई गई डोर में बड़े बड़े मोतियों में पिरोया जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कटला। ठीक है, याद रख लेना ये कटला आभूषण है। ठीक है, और इसके साथ साथ आप ये भी याद रख लेना झालरा, हसली, माला, गुलबंद, ये सारे के सारे स्त्रियों के गले में पहने जाने वाले आभूषण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा स्त्रियों द्वारा पहने जाने वाला कान का एक गहना है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको मुझे बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो स्त्रियों द्वारा उनके कान में पहने जाने वाला आभूषण है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कर्ण फूल। ठीक है, ये स्त्रियों द्वारा कान में पहने जाने वाला आभूषण है। और इसके साथ साथ ये भी याद रख लेना है डाडे और टेढ़े, ये भी स्त्रियों द्वारा कान में पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, कर्णफूल कान के कौन से हिस्से में पहना जाता है? इसके अंदर बताना है कि जो एक कर्णफूल आभूषण है जो स्त्रियों द्वारा कान में पहना जाता है, ये कान के कौन से हिस्से में पहना जाता है? आप फटाफट मुझे इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हिस्से में। याद रख लेना, कर्णफूल कान के निचले हिस्से में पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, कौन सा आभूषण स्त्रियां दाहिने हाथ के अंगूठे में पहनती हैं? आपका टाइम होता है शुरू। अब मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो स्त्रियां दाहिने हाथ के अंगूठे में पहनती हैं। मुझे आशा है कि आप सबने भी इसका आंसर सही दिया होगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आरसी। ठीक है, याद रख लेना, आरसी आभूषण स्त्रियों द्वारा दाहिने हाथ के अंगूठे में पहना जाता है। ठीक है, आरसी का मतलब अंगूठी होता है। ठीक है, इसके साथ साथ आपने याद रख लेना है अंगूठी, आरसी, टांडियाँ, छन और पछेली, ये सारे के सारे आभूषण स्त्रियों द्वारा हाथ में पहने जाते हैं। ठीक है, अगर आपसे ये पूछा जाए कि ऐसा कौन सा आभूषण है जो स्त्रियों द्वारा शादी के समय में हाथ में पहना जाता है, तो वो है छन। ठीक है, आपने इसको भी जरूर याद रख लेना है। नेक्स्ट है, कौन सा आभूषण महिलाओं द्वारा नाक में बाईं ओर पहना जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा नाक में बाईं ओर पहना जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कोका। याद रख लेना, कोका आभूषण महिलाओं द्वारा नाक में बाईं ओर पहना जाता है। ठीक है, और इसके साथ साथ और कौन से ऐसे आभूषण हैं जो महिलाएं द्वारा नाक में पहने जाते हैं? वो है लौंग, कोका, नथ और पुरली। ठीक है, आपने इन सारे आभूषणों का नाम याद रख लेना। अब मेरे साथ साथ इन आभूषणों को बार बार रिपीट करते जाओ, आपको ये सारे के सारे आभूषण भी इसी वीडियो में याद हो जाएंगे। नेक्स्ट है, कौन सा एक कलाई का एक गहना है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो कलाई में पहना जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गजरा। ठीक है, याद रख लेना, गजरा आभूषण कलाई का आभूषण है। ठीक है, सबसे पहले मैंने आपको ये बताया था कि जो गजरिया आभूषण है वो पाव में पहना जाता है। ठीक है, लेकिन जो गजरा है वो कलाई का आभूषण है। इसमें एक आता है कजरा, गजरा कजरा, ये दोनों अलग अलग वर्ड है। जो कजरा है वो सिर में बालों के ऊपर लगाया जाता है। ठीक है, कजरे में का आता है तो आप ऐसे याद रख लेना, हमारी बॉडी में सबसे पहले ऊपर सिर होता है, सिर पहले सिर आता है, और वैसे ही का खा गा में पहले का आता है, तो आपको याद रह जाएगा कजरा बालों में लगाया जाता है। ठीक है, आप ऐसे याद रख लेना, आपको याद हो जाएगा, नहीं तो बहुत बच्चों को तो वैसे ही याद होता है कजरा बालों में लगाया जाता है और गजरा एक कलाई का आभूषण है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे कजरा, गजरा और गजरिया इन तीनों में कंफ्यूज हो जाते हैं। मैं आपको बार बता रहा हूँ, आपने इनमें कंफ्यूज नहीं होना। गजरिया पाव का आभूषण है, गजरा कलाई का आभूषण है, और जो कजरा है वो बालों का आभूषण है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से किस हार को रानी हार कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको मुझे बताना है कि इसमें से ऐसा कौन सा हार है जिसको रानी हार कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा चंदन हार। याद रख लेना, चंदन हार को रानी हार कहा जाता है। ठीक है, और ये स्त्रियों द्वारा गले में पहने जाने वाला आभूषण है, आपने इसको भी जरूर याद रख लेना है। नेक्स्ट है, सुहागन महिलाओं द्वारा पैर की अंगूठी में धारण की जाने वाली चांदी की छल्ली को क्या कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि जो सुहागन महिलाएं होती हैं उनके द्वारा पैर की अंगूठी में धारण की जाने वाली चांदी की छल्ली को क्या कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोनों, यानी बिछुए और चुटकी। ठीक है, अगर पेपर में बिछुए नहीं दे रखा होगा तो उसकी जगह चुटकी दे रखा होगा, तो आपने याद रख लेना है सुहागन महिलाओं द्वारा पैर के अंगूठे में धारण की जाने वाली चांदी की छल्ली को बिछुए या चुटकी कहते हैं। ठीक है, आपने इसको जरूर याद रख लेना है। नेक्स्ट है, महिलाओं द्वारा पहना जाने वाला एक आभूषण है जिसमें पट्टी पर छोटे तथा सुनहरी पुष्प कली वाले दाने जड़े होते हैं। आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको मुझे बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा पहने जाने वाला है और जिसमें पट्टी पर छोटे तथा सुनहरी पुष्प कली वाले दाने जड़े होते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गुलबंद। ठीक है, आप इसको जरूर याद रख लेना, पेपर में क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा गया है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा महिलाओं के कान का एक आभूषण है जो कान में लटका कर पहना जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा महिलाओं का कान का आभूषण है जो कान में लटका कर पहना जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा झुमका। ठीक है, याद रख लेना, झुमका एक महिलाओं का ऐसा आभूषण है जो कान में लटका कर पहना जाता है, ठीक है। और इसके साथ साथ आप बाली, कर्णफूल और बुजनी याद रख लेना, जो ये बुजनी आभूषण है वो कान व सिर का दोनों का आभूषण है, ठीक है, आपने याद रख लेना। और इसके साथ साथ बंजन भी एक कान का आभूषण है, ठीक है। आपने इन सारे आभूषणों को याद रख लेना है, पेपर में इनसे क्वेश्चन जरूर बनता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा बाजू में पहने जाने वाला एक आभूषण है। इसके नाम है कि इनमें से ऐसा एक कौन सा आभूषण है जो बाजू में पहने जाने वाला आभूषण है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा टांड, ठीक है, याद रखना ये एक ऐसा आभूषण है जो बाजू में पहने जाने वाला आभूषण है। और इसके साथ साथ आप ये भी याद रख लेना, प्याज का सर्वाधिक उत्पादन गुरुग्राम जिले में होता है, ठीक है। पिछली वीडियो में मैं इसका आंसर शायद से कुछ और बता गया था, तो आप सबने याद रख लेना, प्याज का सर्वाधिक उत्पादन गुरुग्राम जिले में होता है, ठीक है, आप इसको जरूर ठीक कर लेना। सारी दुनिया कहती है हार मान लो, सारी दुनिया कहती है हार मान लो, लेकिन दिल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश कर, तू जरूर कर सकता है, ठीक है। ये बात तो फैक्ट है और ये बात आप जानते भी होंगे कि अगर आपसे एक या दो पेपर क्वालिफाई ना होना तो सारे कहते हैं हार मान ले, तू अपनी फील्ड कोई और चूज़ कर ले, ठीक है, और यानी तू अब किसी और फील्ड में चला जा, अब तू अकाउंट का काम या तू कोई और काम कर ले, लेकिन अब तू सरकारी की तैयारी छोड़ दे। लेकिन जो हमारा दिल होता है ना वो बिल्कुल धीरे से कहता है एक बार और कोशिश कर, तू ज़रूर कर सकता है। जैसे अब तू आधे नंबर से रहा है, एक नंबर से रहा है, देखियो अगली बार तू इस पेपर को जरूर क्वालिफाई करेगा। और मैं भी आप सबको कहता रहता हूँ, आपने हार नहीं माननी है। जिस दिन आपके मन ने हार मान ली ना तो उसके बाद आप जितनी भी मेहनत कर लेना आप पेपर को क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। जब तक आपका मन आपके साथ है आप पेपर को देखना, एक ना एक दिन जरूर क्वालिफाई करोगे और ऊंचे से ऊंचे पद पर आप पहुंचोगे। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा हाथ में पहना जाने वाला आभूषण है। आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आप मुझे फटाफट बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो हाथ में पहने जाने वाला है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी अंगूठी, आरसी और पचेली। इसके साथ साथ आप ये भी याद रख लेना, कड़ा, कड़ी नेवरी, टांडिया, छन, पछेली जिसको घुंघरू कहते हैं, और है हथ फूल, ठीक है। ये सारे के सारे आभूषण हाथ में पहने जाने वाले हैं, ठीक है। और ये सारे के सारे आभूषण स्त्रियों के आभूषण है। पेपर में ऐसे पूछ सकता है कि टांडिया किसके द्वारा पहने जाने वाला आभूषण है, वो है स्त्रियों द्वारा। नेक्स्ट है, नथ का छोटा रूप क्या कहलाता है। आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि नथ का छोटा रूप क्या कहलाता है। मुझे आशा है कि आप सबने इसका आंसर सही दिया होगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा नथली। याद रख लेना, नथ का छोटा रूप नथली कहलाता है, ठीक है। और ये नाक में पहने जाने वाला आभूषण है। आप इसको ऐसे याद रख लेना, नाक में ना आ रहा है और नथ में भी ना आ रहा है और नथली में भी ना आ रहा है, ठीक है। आपको ऐसे याद रह जाएगा। अगर पेपर में ये पूछ ले कि नथली कहाँ पहने जाने वाला आभूषण है तो वो है नाक पे। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा नाक में पहना जाता है और इसे पहनने के लिए नाक में बाईं ओर छेद करवाया जाता है? ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले करवा दिया, लेकिन देखो क्वेश्चन को कैसे मॉडिफाई कर रखा है आपने। ऐसे भी क्वेश्चन अगर मॉडिफाई हो जाए तो आपको देख के डरना नहीं है, आपको क्वेश्चन को पढ़ना है, समझना है और उसके बाद आपको ऑप्शन पढ़ के इसका आंसर देना है। आपका टाइम होता है शुरू। अब मुझे फटाफट बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो नाक में तो पहना जाता है और इसे पहनने के लिए नाक में बाईं ओर छेद करवाया जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोनों, यानी नथ और नथली। ठीक है, जैसे मैंने आपको आगे बताया था कि नथ का छोटा रूप नथली होता है, इसलिए आपने याद रख लेना है, नथ नाक में पहने जाने वाला आभूषण है और इसे पहनने के लिए नाक में बाईं ओर छेद करवाया जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस आभूषण की आकृति पान अथवा शहतूत के पत्ते के जैसी होती है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जिसकी आकृति पान अथवा शहतूत के पत्ते के जैसे होती है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पतरी। ठीक है, याद रखना इसकी आकृति पान अथवा शहतूत के पत्ते के जैसी होती है। ठीक है, इसको भी आप ऐसे याद सकते हो, अगर पान आ गया तो आपको याद हो जाएगा पतरी। ठीक है, पान पतरी, पान पतरी, आपको ऐसे याद रह जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आभूषण गले का है? आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो गले में पहने जाने वाला आभूषण है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। याद रख लेना, झालरा, कटला, जंजीर, हसली, माला, गुलबंद, रानीहार, कंठी और मंगलसूत्र, ये सारे के सारे स्त्रियों द्वारा गले में पहने जाने वाले आभूषण हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आभूषण कलाई का है? ठीक है, और आप सब ये भी याद रख लेना, इस वीडियो की pdf आपको हमारे GK by Diwan sir Telegram group में मिल जाएगी। अगर कोई बच्चा अभी भी हमारे इस ग्रुप से नहीं जुड़ा है तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां पे जाके आप हमारे इस ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिससे कि आपको इन वीडियो की नोट्स बनाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, आपको वहां से हमारी pdf मिल जाएगी, आप वहां से डाउनलोड करके उस pdf को पढ़ सकते हैं। ठीक है, और इसके साथ साथ हमने एक फेसबुक पेज भी बनाया है जिसका लिंक भी मैं आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां जाके आप हमारे उस फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि वहाँ पे आपको डेली अगर कोई HSSC की कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिस आया है या जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके HSSC के पेपर से रिलेटेड हैं, हम वो सारे उस फेसबुक पेज पे पोस्ट करेंगे। ठीक है, और आप इस फेसबुक पेज को और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी दोस्तों के साथ शेयर करना ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सकें। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। याद रख लेना, गजरा, जस्तबंद, पचेली और कंगन, ये सारे के सारे कलाई में पहने जाने वाले आभूषण हैं। ठीक है, मैंने ये बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको ये सारे के सारे आभूषण मेरी इस वीडियो में याद हो जाने चाहिए। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा महिलाओं द्वारा पहने जाने वाला लौंग से बड़ा नाक का छिद्रदार का एक आभूषण है। आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा पहने जाने वाला लौंग से बड़ा नाक का छिद्रदार का एक आभूषण है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पुरली। ठीक है, याद रखना ये पुरली आभूषण है और ये महिलाओं द्वारा नाक पहने जाने वाला आभूषण है। ठीक है, और आप मुझे फटाफट जो मैंने आपको पहले भी आभूषण बताए हैं जो नाक में पहने जाते हैं महिला द्वारा, आप मुझे फटाफट वो आभूषण के नाम चैट बॉक्स में बताओ। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा पुरुषों का बाजू पर पहने जाने वाला आभूषण है? इसके अंदर बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो पुरुषों द्वारा बाजू पर पहने जाने वाला है। आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। मुझे आशा है कि आप सबने इसका आंसर सही दिया होगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी अनंत, राड और बाजू बंद। ठीक है, ये तीनों के तीनों आभूषण पुरुषों द्वारा बाजू पर पहने जाने वाले आभूषण है। और जो ये अनंत है ये सर्प आकार यानी सांप की शेप का होता है। ठीक है, पेपर में पूछा जाता है कि कौन सा आभूषण सर्प आकार का है, वो है अनंत, और ये बाजू में पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, किस आभूषण को आमतौर पर छोटी नथ के रूप में भी जाना जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि किस आभूषण को आमतौर पर छोटी नथ के भी रूप में जाना जाता है। वैसे नथ का छोटा रूप नथली होता है, लेकिन इसके अंदर आपको बताना है कि इसमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जिसको आमतौर पर छोटी नथ के रूप में भी जाना जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बेसर। ठीक है, याद रख लेना, ये भी एक ऐसा आभूषण है जो नाक में पहना जाता है और इसको भी आमतौर पर छोटी नथ के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा महिलाओं का कान का आभूषण नहीं है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इसमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा कान में नहीं पहना जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बोरला। ठीक है, याद रख लेना, बाली, बुंजनी और बंजन, और इसके साथ साथ कर्णफूल और टांडे और डेडे, ये सारे के सारे आभूषण कान में पहने जाने वाले आभूषण है। ठीक है, लेकिन जो ये बुरला है ये माथे पर पहने जाने वाला आभूषण है, आपने इसको जरूर याद रख लेना। नेक्स्ट है, निम्न में से गोलाकार टिकड़ों से बना सिर का एक गहना कौन सा है जिससे स्त्रियां धारण करती हैं? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो गोलाकार टिकड़ों से बना एक सिर का आभूषण जो स्त्रियां धारण करती हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा शीश फूल। ठीक है, याद रख लेना, शीश फूल आभूषण गोलाकार टिकड़ों से बना सिर का एक गहना है जिसे स्त्रियां धारण करती हैं। पेपर में ऐसे पूछ लेगा कि शीश फूल आभूषण कहाँ का आभूषण है, वो एक सिर का गहना है और इसे स्त्रियां धारण करती हैं।
नेक्स्ट है, कौन सा महिलाओं का गले का आभूषण गले के नीचे हौसली नामक हड्डी को सुरक्षा प्रदान करता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा महिलाओं का गले का आभूषण है जो गले के नीचे हौसली नामक हड्डी को सुरक्षा प्रदान करता है। ठीक है, पेपर में ऐसा भी बन सकता है कि हौसली नामक हड्डी कहाँ पाई जाती है, वो हमारे गले के नीचे पाई जाती है। ठीक है, इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हसली। ठीक है, याद रख लेना, हसली नामक आभूषण महिलाओं के गले के नीचे हौसली नामक हड्डी को सुरक्षा प्रदान करता है। ठीक है, आपने इसको जरूर याद रख लेना है। नेक्स्ट है, मोटी सूत की मोटी चादर को क्या कहते हैं जो सर्दियों में ओढ़ी जाती है? पेपर में पहले आप ये याद रख लेना कि मोटी सूत की मोटी चादर सर्दियों में ओढ़ी जाती है। और आप मुझे फटाफट इसका आंसर ये बताओ कि मोटी सूत की मोटी चादर को क्या कहते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा खेस। याद रख लेना, मोटी सूत की मोटी चादर को खेस कहते हैं और इसे सर्दियों में ओढ़ा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक वेशभूषा है जो कि बिना कॉलर की कमीज होती है? इसके नाम बताना है कि इसमें से ऐसी कौन सी एक वेशभूषा है जो बिना कॉलर की कमीज होती है। आपका टाइम होता है शुरू। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोनों, यानी कुर्ती और कुर्ता। यानी कुर्ती को कुर्ता भी कहते हैं, इसलिए आपने याद रख लेना कुर्ती और कुर्ता एक ऐसा वेशभूषा है जो कि बिना कॉलर की कमीज होती है। ठीक है, पेपर में ऐसे ही पूछ सकते हैं कि निम्न में से कौन सी बिना कॉलर की कमीज होती है। आपने याद रख लेना कुर्ती, जिसे कुर्ता भी कहते हैं। नेक्स्ट है, चादर की मोटी परत को क्या कहते हैं? आपका टाइम होता है शुरू। अब मुझे फटाफट बताओ कि चादर की मोटी परत को क्या कहते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दोनों, या दुशाला और कंबल। इसके अंदर आपको याद रख लेना है कि जो दुशाला है उसको कंबल भी कहते हैं। ठीक है, कंबल का दूसरा नाम दुशाला है। ठीक है, पेपर में ऐसे ही पूछ सकते हैं कि दुशाला किसका अन्य नाम है, वो है कंबल का, और इसे चादर की मोटी परत कहते हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा में मफलर को क्या कहते हैं? आपका टाइम होता है शुरू। आपने मुझे बताना है कि हरियाणा में मफलर को क्या कहते हैं। ये वो मफलर है जैसे आपने देखा होगा कि जो सर्दियों में लड़के होते हैं वो अपने मुंह पे ओढ़ते हैं। ठीक है, लेकिन आजकल फैशन के लिए वो अपने गले पे इसको ओढ़ते हैं। पेपर में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि हरियाणा में मफलर को किस अन्य नाम से जाना जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गुलीबंद। याद रख लेना, हरियाणा में मफलर को गुलीबंद नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा पुरुषों के लिए सम्मान का प्रतीक है? इसके बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सी वेशभूषा है जो पुरुषों के लिए सम्मान का प्रतीक है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा खंडवा। याद रख लेना, खंडवा पुरुषों के लिए सम्मान का प्रतीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे सैनिक रूप से पहने जाने वाली पगड़ी बोला जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके लिए बताना है कि इनमें से किसे सैनिक रूप से पहने जाने वाली पगड़ी बोला जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा साफा। याद रख लेना, साफा वेशभूषा को सैनिक रूप से पहने जाने वाली पगड़ी बोला जाता है। ठीक है, देखो यहाँ पे भी सा है और यहाँ पे भी सा है, आपको याद रह जाएगा। अगर पूछ लें कि सैनिक रूप से पहने जाने वाली पगड़ी को क्या बोलते हैं तो उसको साफा बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि ये वो वाली पगड़ी है जो हमारे क्रांतिकारी, जो हमारे ताऊ देवीलाल जी थे, वो जैसे पगड़ी बांधते थे उस पगड़ी को सैनिक रूप से पहने जाने वाली पगड़ी बोला जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे मारवाड़ी पगड़ी के रूप से जाना जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। अब मुझे फटाफट चैट में बताओ कि किस पगड़ी को मारवाड़ी पगड़ी के रूप से जाना जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पगड़ी। ठीक है, याद रख लेना, पगड़ी को ही मारवाड़ी पगड़ी के रूप में जाना जाता है। ठीक है, वैसे ये एक राजस्थान का स्टाइल है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आभूषण पुरुषों के द्वारा कान में पहना जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो पुरुषों के द्वारा कान में पहना जाता है। और ये तो इसका तो आंसर आप सब मुझे सही दोगे। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा मुर्की। याद रख लेना, मुर्की पुरुषों द्वारा कान में पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आभूषण महिलाओं द्वारा माथे पर नहीं लगाया जाता है? कि इसमें क्या कह रखा है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा माथे पर नहीं पहना जाता। इसका क्या आंसर हो जाएगा? अब मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा माथे पर नहीं पहना जाता। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पुरली। ठीक है, याद रखना, पुरली एक ऐसा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा माथे पर नहीं पहना जाता, लेकिन तांगा, बोरला और छाल ऐसे आभूषण है जो महिलाओं द्वारा माथे पर पहने जाते हैं। और आप सब मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ मुरली कहाँ का पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आभूषण महिलाओं द्वारा नाक पर नहीं पहना जाता? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर भी आपको पहले क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है कि इसमें क्या कह रखा है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा नाक पर नहीं पहना जाता। ठीक है, कई बार क्या होता है बच्चा क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ता, फटाफट पढ़ने के चक्कर में ऐसे पढ़ लेगा कौन सा आभूषण महिला द्वारा नाक पर पहना जाता है, तो देख लेगा कि इनमें से कोका आ जाएगा वो टिक कर देगा। लेकिन इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो नाक पर नहीं पहना जाता। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बंजन। ठीक है, याद रख लेना, लौंग, पुरली और कोका ये महिलाओं द्वारा नाक पर पहने जाने वाले आभूषण है, और जो ये बंजन है ये कान पर पहने जाने वाला आभूषण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा आभूषण महिलाओं द्वारा सिर पर नहीं पहना जाता? इसके अंदर आपको मुझे बताना है, आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट इसके अंदर बताओ कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा सिर पर नहीं पहना जाता। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गजरा। ठीक है, याद रख लेना, इनमें से एक ऐसा गजरा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा सिर पर नहीं पहना जाता, और ये गजरा कहाँ का आभूषण है? ये है पाव यानी पैरों का आभूषण है। और कजरा कहाँ का आभूषण है? वो है सिर का। ठीक है, गजरा और कजरा ये दोनों अलग अलग है, आपने इनको अलग अलग रखना है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से पुरुषों द्वारा गले में पहने जाने वाला वेशभूषा कौन सी है? आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि इनमें से ऐसी कौन सी वेशभूषा है जो पुरुषों द्वारा गले में पहनी जाती है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी गोफ, कटला और पतरी, ये तीनों के तीनों पुरुषों द्वारा गले में पहने जाने वाले आभूषण है। राजपूती रूप से बड़ी पगड़ी को क्या कहते हैं? आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि राजपूती रूप से बड़ी पगड़ी को क्या कहते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पाग। ठीक है, याद रख लेना, राजपूती रूप से बड़ी पगड़ी को पाग कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से वेशभूषा पुरुषों द्वारा दरबारी ढंग से पहने जाने वाली है? आपका टाइम होता है शुरू। आपको मुझे बताना है कि इनमें से ऐसी कौन सी वेशभूषा है जो पुरुषों द्वारा दरबारी ढंग की पहने जाने वाली वेशभूषा है, और ये भी याद रख लेना ये कमर पर पहनी जाती है। ठीक है, इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा अंग रखा। ठीक है, याद रख लेना, दरबारी ढंग से पहने जाने वाली वेशभूषा अंग रखा है और ये कमर पर पहनी जाती है। ठीक है, और आइए आज का हम एक और मोटिवेशन कोट भी डिस्कस कर लेते हैं। मोटिवेशन कोट है, मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है। मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। ठीक है, देखो इस मोटिवेशन कोट में भी यही कह रखा है कि मैदान में हारा हुआ इंसान फिर से जीत सकता है, लेकिन मन से हारा हुआ इंसान कभी नहीं जीत सकता। इसलिए मैं आप सबको बार बार कहता रहता हूँ कि आपने कभी भी मन से हार नहीं माननी है। अगर आपने एक बार भी मन से हार मान ली ना तो आपको बहुत सारी परेशानियां फेस करनी पड़ेगी। लेकिन आप बार बार कहोगे कि सर तो बार बार यही कहते रहते हैं कि मन से हार नहीं माननी है, मन से हार नहीं माननी है। मैं आपको इसलिए बार बार कहता रहता हूं कि आपने कभी भी मन से हार नहीं माननी है। और ये बात बिल्कुल फैक्ट है कि अगर आप कभी किसी मैदान में या अगर अभी किसी खेल में आ जाओगे ना, तो आप दोबारा प्रैक्टिस करके उस मैदान उस खेल में जीत सकते हो। लेकिन एक बार अगर आपने के मन ने हार मान ली ना, तो इंसान कभी भी नहीं जीत सकता। इसलिए मैं आपको बार बार कहता रहता हूँ, आप अपनी पढ़ाई पे कंसंट्रेट करना और आपने कभी भी मन से हार नहीं माननी है। देखना एक ना एक दिन आप अपनी लाइफ में जरूर सक्सेस होगे। ठीक है, और अगर अभी भी किसी ने इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड या अगर आपको अपनी स्टडी से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आप सबके कमेंट पढ़ता हूँ और रिप्लाई भी दूंगा। अगर अभी भी किसी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।
और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाना, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मैं आपको बार बार दोबारा कह रहा हूँ, आपने अपने घर से बाहर नहीं निकलना है। आपने देख लिया होगा कि जो CORONA वायरस के केसेस भी भारत में दिन पर दिन बढ़ते जा रहे हैं और हरियाणा में भी दिन पर दिन CORONA वायरस के केसेस बढ़ते जा रहे हैं। अब आपकी सेफ्टी आपके हाथ में है। आपने बार बार अपने हाथ धोने हैं और कम से कम आपने अपने हाथ 20 सेकंड तक धोने हैं, ठीक है। ये सारी कुछ प्रिकॉशंस मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बता रखी हैं। आपका समय बर्बाद ना करते हुए आज इस मैटर पर कोई भी डिस्कस नहीं करूँगा। आप सब उन वीडियो को देख लेना जिससे आपको सारे के सारे प्रिकॉशंस पता चल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे काले या लाल सूती कपड़े का घाघरा कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। आपको जब बताना है कि किसे काले या लाल सूती कपड़े का घाघरा कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा दामन। याद रख लेना, दामन को काले या लाल सूती कपड़े का घाघरा कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे नीले कपड़े पर पीले पात की कढ़ाई का घाघरा कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि किसे नीले कपड़े पर पीली पात की कढ़ाई का घाघरा कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ले, ठीक है। याद रख लेना, ले वेशभूषा को नीले कपड़े पर पीली पात की कढ़ाई का घाघरा कहा जाता है। ये ऐसे क्वेश्चन HSSC अपने हर एग्जाम में पूछती है, तो ये सारे के सारे क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे नीले व लाल धागों से निर्मित बिना कली का घाघरा कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आपको बताना है कि किसे नीले व लाल धागों से निर्मित बिना कली का घाघरा कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा केरी, ठीक है। याद रख लेना, केरी को नीले व लाल धागों से निर्मित बिना कली का घाघरा कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे चार नीले चार लाल धागों से बुनी खद्दर से बिना कली का घाघरा कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। इसके अंदर आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि निम्न में से किसे चार नीले और चार लाल धागों से बुनी खद्दर से बनी बिना कली का घाघरा कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा खारा, ठीक है। याद रख लेना, खारा को चार नीले चार लाल धागों से बुनी खद्दर से बनी बिना कली का घाघरा कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसे खद्दर के कपड़े पर फूल छपा घाघरा कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। आप सब मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि निम्न में से किसे खद्दर के कपड़े पर फूल छपा घाघरा कहा जाता है। मुझे आशा है कि आप सबने इसका आंसर सही दिया होगा। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा बोरा, ठीक है। याद रखना, इसे खद्दर के कपड़े पर फूल छपा घाघरा कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वेशभूषा को चांद व तारे की छपाई वाला घाघरा कहा जाता है। आप मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि निम्न में से किस वेशभूषा को चांद व तारे की छपाई वाला घाघरा कहा जाता है। कुछ बच्चे तो ऑप्शन देखते ही इसका आंसर समझ गए होंगे, इसलिए आप फटाफट मुझे इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा चांद तारा। ठीक है, वैसे तो क्वेश्चन बहुत आसान है, क्यों? क्योंकि इसके अंदर चांद और तारा दोनों हो गए और इसका आंसर भी चांद तारा है। फिर भी HSSC ने एक दो बार अपने पेपरों में ये क्वेश्चन पूछ रखा है, तो आप याद रख लेना, चांद तारा को चांद व तारे की छपाई वाला घाघरा कहा जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी वेशभूषा को आज का लोकप्रिय पहनावा माना जाता है? इसमें आपको बताना है कि इसमें से ऐसी कौन सी वेशभूषा है जिसे आज का लोकप्रिय पहनावा माना जाता है। अब मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जम्फर। ठीक है, याद रख लेना, जम्फर वेशभूषा को आज का लोकप्रिय पहनावा माना जाता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस वेशभूषा को सूती रंगीन कपड़ों पर रेशमी बुनियादों वाली ओढ़नी कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। आपने मुझे चैट बॉक्स में बताना है कि किस वेशभूषा को सूती रंगीन कपड़ों पर रेशमी बूंदियों वाली ओढ़नी कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गुमटी। ठीक है, याद रखना, गुमटी वेशभूषा को सूती रंगीन कपड़ों पर रेशमी बूंदियों वाली ओढ़नी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से किस वेशभूषा को गोटा लगी ओढ़नी कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। आप सबने मुझे बताना है कि किस वेशभूषा को गोटा लगी ओढ़नी कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ओढ़ना। ठीक है, ये तो आपको याद ही हो जाएगा। अगर पेपर में आए गोटा लगी ओढ़नी तो किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है ओढ़ना को। ठीक है, वैसे तो आप सबने इन वेशभूषा के बारे में बेरा ही होगा। ठीक है, इसलिए मैं आप सबको इसकी क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवा रहा हूँ, जिससे कि हमारे HSSC के पेपर में इससे कौन कौन से क्वेश्चन बन सके और कौन कौन से क्वेश्चन हमारे पिछले पेपरों में बने हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से किस वेशभूषा को पीले पाट की ओढ़नी कहा जाता है? आपका टाइम होता है शुरू। अब मुझे फटाफट चैट बॉक्स में बताओ कि किस वेशभूषा को पीले पाट की ओढ़नी कहा जाता है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा छियामा। ठीक है, याद रखना, इस वेशभूषा को पीले पाट की ओढ़नी कहा जाता है। नेक्स्ट है, कौन सी वेशभूषा बच्चा होने पर पीयर से आती है? इसके अंदर बताना है कि इसमें से ऐसी कौन सी वेशभूषा है जो बच्चा होने पर पीयर से आती है। ठीक है, इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पीलिया। आपने कई जगह सुना भी होगा कि पीलिया देने जा रहे हैं। ठीक है, ये ऐसी वेशभूषा है जो बच्चे होने पर पीयर से आती है। ठीक है, और इसके साथ साथ आप ये भी याद रखना, ये पूछ सकते हैं कि जुगला कौन सी वेशभूषा है? ये छोटे बच्चों का पहनावा है। ठीक है, और फरगल भी छोटे बच्चों का पहनावा है। जैसे आपने सुना होगा कि बच्चे होने पर जो फराक दिया जाता है उसको फरगल कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, लाल किनारों के बीच पीले की बंदी रंगाई वाली ओढ़नी को क्या कहते हैं? पेपर में ऐसे पूछ सकते हैं कि लाल किनारों के बीच पीले रंग की ओढ़नी को क्या कहते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा पीलिया। ठीक है, इसे पीलिया कहते हैं। आपने इन दोनों को याद रख लेना। पेपर में जैसे भी क्वेश्चन पूछे तो आपने इन दोनों को याद रख लेना है कि बच्चे होने पर जो पीयर से आता है उसे पीलिया कहते हैं, और अगर ऐसे पूछ लिया जाए लाल किनारों के बीच पीले रंग की ओढ़नी को क्या कहते हैं, उसको पीलिया ओढ़नी कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, रंग बिरंगी ओढ़नी को क्या कहते हैं? आपका टाइम होता है शुरू। आप सब मुझे फटाफट चैट बॉक्स से बताओ कि रंग बिरंगी ओढ़नी को क्या कहते हैं। इसका तो आंसर आप मुझे सही दोगे। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा चुंदड़ी। याद रखें ना, चुंदड़ी को रंग बिरंगी ओढ़नी कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा छोटे बच्चों का पहनावा है? ये मैंने आपको अभी बताया, तो इसलिए आप फटाफट मुझे चैट बॉक्स में दो और मुझे आशा है कि इसका आंसर सारे बच्चे सही देंगे। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा जुगला। याद रखना, जुगला छोटे बच्चों का पहनावा है। निम्न में से कौन से आभूषण महिलाओं द्वारा पाव में पहने जाते हैं? इसके अंदर आप बताना है कि इनमें से ऐसे कौन से आभूषण हैं जो महिलाओं द्वारा उनके पैरों में पहने जाते हैं। आपका टाइम होता है शुरू। आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी गजरिया, पांजेब और बाकड़े, ये तीनों के तीनों आभूषण महिलाओं द्वारा पाव में पहने जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन से आभूषण महिलाओं द्वारा हाथ में पहने जाते हैं? अब इसके अंदर आपको बताना है कि इनमें से ऐसे कौन से आभूषण हैं जो महिलाओं द्वारा हाथ में पहने जाते हैं। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, यानी पोची, हथफुल और टांडिया, ये तीनों के तीनों आभूषण महिलाओं द्वारा हाथ में पहने जाते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको एक बार दोबारा रिपीट करवा देता हूँ कि कौन कौन से आभूषण महिलाओं द्वारा हाथ में पहने जाते हैं। अंगूठी, आरसी जिसको अंगूठी कहते हैं, पोची, कड़ा, कड़ी नेवरी, टाडिया, छन, पछेली और हथफूल। ठीक है, आप मेरे साथ साथ सारे आभूषण को रिपीट करते जाना, देखना आपको सारे के सारे आभूषण इसी वीडियो में याद हो जाएंगे। मुझे आशा है कि आपको सारे के सारे आभूषण याद भी हो रहे होंगे। खद्दर की कमरी कब प्रयोग की जाती है? इसके यहाँ बताना है कि जो खद्दर की कमरी होती है वो कब प्रयोग की जाती है। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा गर्मियों में। ठीक है, याद रखें ना, खद्दर की कमरी को गर्मियों में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, और ये पुरुषों की वेशभूषा है। नेक्स्ट है, दुशाला किस वेशभूषा का अन्य नाम है? मैंने आपको अभी कुछ समय पहले बताया था कि दुशाला किसका अन्य नाम है। आप मुझे फटाफट इसका आंसर चैट बॉक्स में दो। इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा कंबल। ठीक है, याद रख लेना, दुशाला कंबल वेशभूषा का अन्य नाम है और ये और चादर की मोटी परत को कंबल कहते हैं। ठीक है, आपने इसको भी जरूर याद रख लेना है। और टोपी से याद रख लेना, बंदर टोपी यानी मोंकी कैप सर्दियों में यूज की जाती है।
नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन से आभूषण महिलाओं द्वारा धारण नहीं किए जाते? और आप सब मुझे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना कि इनमें से ऐसा कौन सा आभूषण है जो महिलाओं द्वारा धारण नहीं किया जाता। जिसने इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से सुना होगा और साथ साथ जो बच्चा मुझे आंसर देता गया होगा वो मुझे इसका आंसर जरूर देगा। ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही। और आप सबको मैं बार बार कह रहा हूँ, आपने अपने घर से बाहर नहीं निकलना है और आपने आपकी सेफ्टी आपके हाथ में। आपको डेली की डेली वीडियो प्रोवाइड की जाएगी, आप उन वीडियो को देखना और अपने पेपर की तैयारी जोर शोर से करना। आज की वीडियो में बस इतना ही। मुझे आशा है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक करो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि और भी बच्चे हमसे जुड़ सके। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड या अगर आपको अपनी स्टडी से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं आप सबके कमेंट पढ़ता हूं और रिप्लाई भी दूंगा। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप और फेसबुक पेज से भी जरूर जुड़ना। अगर अभी भी किसी ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और साथ में बेल आइकन को जरूर दबाना, जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हर वीडियो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है और हम बहुत ही जल्दी अपनी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। जय हिंद, जय Bharat। Thank you and have a nice day.